नमस्कार स्वागत है आप सभी का कारिक्रम दिल से में टूरिजम की हम बात करेंगे तो हमारे जहन में ख्याल आता है हेरिटेज टूरिजम या फिर पिल्ग्रिमेज टूरिजम जिसके लिए हम मांडू, खजराओ या फिर उजन और अमर कंटक जाते हैं लेकिन आज हम बात करेंगे जंगलों की जिनकी वज़र से आप और हम एक स्वच्छ वातावरण महसूस कर पा रहा हैं तो आज हम इसी से जुड़े टूरिजम यानि इको टूरिजम की बात करेंगे कौन सा सबसे पॉपुलर इको टूरिजम डेस्टिनेशन होगा पफरवाला जो टूरिजम है यह बहुत पॉपलर हो रहा है और केरला की बात करें तो वो एक एको टूरिजम डेस्टिनेशन भी कहलाता है तो हमारा जो यह मध्यप्रदेश है वो क्यों नहीं कहला रहा है एक्चलि यह सारा मार्केटिंग का खेल है तो सबसे सैटिस्फाइंग टेन्योर रहा हो कांसा है फिल्ड अरेक्टर सप्पलर टाइगर रिजर्व की जो परिष्ठापना थी आज हमारे साथ 1987 बैच के IFS ऑफिसर श्री सुरेन सिंग राजपुजी है जुनोंने महत्पुन विभागों में अपनी एहम भूमी का निभाने के बाद आज वर्तमान में मध्यप्रदेश एको टूरिजम डेवलप्मेंट बोड के मुख्य कारे पालन अधिकारी के पदपर अपनी सिवाए दे रहे है नमस्कार राजपुजी आपका हमारे इस कारिक्रम में बहुत-बहुत स्वागत है आप एको टूरिजम बोड के मुख्य कारे पालन अधिकारी है तो टूरिजम की बाद हम करते हैं तो तूरिजम और एको टूरिजम इसमें क्या फर्क है बेसिकली हैं तो दोनों ही टूरिजम के भागी हैं लेकिन जो चुकिए इसमें इको सब्द जड़ा हुआ है तो टूरिजम और एको टूरिजम में कुछ मुलभूत बेसिक सिद्धानत अंतर है पहला जो सिद्धानत है एको टूरिजम का कि इट से हाई वैल्यू लो वाल्यूम यानि जो भी प्लेसे पहम टूरिजम करते हैं हमें भीड नी चाहिए क्वालिटी के ऐसे लोग जो नेचर को अप्रिशेट कर सकते हैं और ऐसे हाई वैल्यू लो इंपेक्ट टूरिजम जो है वो एको टूरिजम की बेसिकली मूल भावना है दूसरा अंतर जो है टूरिजम में होता यह है कि अकसर जो टूरिच लाजेज रूजजे हैं, RESORTS हैं वहां पहें लोकल लोगों को कम्यूटी को बेनेफिट्स उस अनुपात में नहीं होता है और जो तीसरा मुख्य अंतर है कि बेसिकली नेचर का अंजर्वेशन, कि लोग ऐसे प्लेसे पे आएं, इसकी शान्त और इसकी संदर जो बातावरन है, उसका आनंद लें और उससे प्रेडित होके वो प्रयावरन के संड़क्षण में अपना सही ओग दें. तो इन तीन मायनों में, एको टूरिज्म और टूरिज्म ऐसे डिफरेंट है। जब आप किसी एको टूरिज्म बेस्टिनेशन को डेवलप करते हैं, तो किन किन कमपोनेंट्स को ध्यान में रखते हैं। पहली चीज तो यह है कि वहां पे कुछ नेचरल ब्यूटी इस तरहें तो इसके अलाबा कोई व्रहद चूर्च्शन वहां पे नहीं होना चाहिए। तो बेसिकली मर्जिंग विध नेचर और लो इंपक्ट कंस्रेक्शन वहां पे होना चाहिए। लोग प्रकरती को नज़ाय करें और प्रकरती के जितना नजदीक रह सकें उसी प्रकार की संरच कि अगर आपके एको टूरिजम स्पॉट्स पर्वाइड करते हैं अशी संभावना रहती हैं जहां तक संभाव है क्योंकि पूरे समय तो संभाव नहीं हो पाता लेकिन जहां तक संभाव है यह करना चाहिए कि हम एथनिक फूड खिलाएं और जो लोकल हमारी डेलिकेसी हैं ड्रिंक्स के रूप में चाहे आम का पना हो चाहे किसी आवले का जूस हो या इस तरहें की चीज़े हैं तो जो अपलबता के आधार पे ग्रामीर परिवेस में स्टोर की जा सकती हैं उसका प्रयोग करना चाहिए एको टूरिजम में और जहां भी संभा होता है वहां हम तो उनको गिंगipes कर एक देखे लिएए और फूडमियमस्टी तो उनके अगर चीजें हम किलाते हैं तो उनको अंको एक घ्रला आट या उनको विप्लावयम्ने की कषिश करते हैं उसका खेल कर दूने कोई बनाया ही उपना या पत्तो तो उसका भी कुछ उनको रोजकार मल कुछ हैंडिक्राफ्ट और ये सारी चीज़ें बनती हैं तो उनको हम अपने डेस्टिनेशन में डिस्पले भी करते हैं ताकि लोग उसको चाहें तो क्रे कर सकें तो लोगों को भी इंप्लाइमेंट मिले और ये ऐसी हैंडिक्राफ्ट लोगों के घरों तक भी पहुंच सकें उसके अलावा हम लोगों कुछ जगे ये भी एक्सपेरिमेंट किया है कि हम प्रॉसेस भी दिखाते हैं जैसे रसी बनती है लोग समझते हैं कि ऐसी रसी बनती है लेकिन अगर कोई आटीशन है बड़ा गरुप आता है तो एक रसी बनाने वालों को बठाल देते हैं तो लो प्रॉस्ट लोग जो होते हैं उनकी रीक्रियेशन के लिए क्या आप लोकल डान्स या ट्राइबल डान्स इस तरीका का भी कुछ वहां के कम्युटीज को कहते हैं कि वह इस तरीका का कुछ अप्टिविटीज वहां करें बिल्कुल जहां पर जैसे देलावारी में हमारे ल को ट्रीज़न डेसनेशन पर कराने का प्रयास करते हैं लेकिन जब कहीं एक्टिविटीज होती है तो हम देखते हम अगर भुपाल की बात करें तो कठोटिया की टीम सब से जाधा आती है कुछ अप्टिविटीज को कराने तो क्या वहां के लोकल परसन अभी ट्रेंड नही को बुलाया जाता है और हम भी प्रमोर्ट इसलिए करते हैं कि वह जिस भी डेसनेशन पुन की सेवान ली जाती है तो उनको भी रोजगार मिलता है और जहां-जहां भी वह जा रहे हैं कुछ दो चार लड़कों को नए तरीके से सिखावी रहे हैं तो लड़के बच्चे भ कि अधर हम बात करें मध्यप्रदेश की तो यहां पर कौन साबसे पॉपॉलर एको तूरिजम डेस्टिनिशन होगा आपका जहां सबसे जादा टूरिस्ट आते हैं अचली तूरिस्ट संख्या के इसाफ से हम देखे हैं तो हमारे जो बफर एरिया तूरिस्ट है जैसे एक स अचली तूरिस्ट प्रतिवर्स आने लगे हैं पेंच बफर में हमारे तूरिस्ट बड़ी संख्या में आने लगे हैं तो बफर वाला जो तूरिस्म है यह बहुत पॉपलर हो रहा है उसके अलावा कठोटिया समर्दा जो हमारी जगे हैं यहां भी अमूमन सीजन में 40-50,000 लोग आ जाते हैं तो एक उद्देस में यह भी है कि जहां बहुत ज्यादा वाइड लाइफ टूरिस्म का दबाव है तो अल्टरनेट एरियास डवलप किये जाएं ताकि कोर एरियास में दबाव कम हो सके जैसे अपने समर्धा कठूतिया की बात करें यह हमारे जिला मुख लोग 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 की मोनिटरिंग भी रहती है और ता इसलिए तो नहीं है यह जो कि यह दोनों है तो यह लाइम लाइट में ज्यादा है लेकिन जैसे पाईली है सिवनी में तो वह बहुत अच्छा एक डेस्नेशन चल रहा है लोग अपने नाव से लोगों को नोकायन और लोगों को जानकारी नहीं है इनकी जानकारी अधिक है यह जैसे आपका इको टुरिजम डेस्टेनेशन के लिए लोग किसी ने किसी ट्रैक से पहुंचते है तो जिपसी यह इसका इस्तमाल करते हैं लेकिन क्या ऐसा नहीं हो सकता है कि इन जगह पर पोश्चने के लिए जास्ते का जो विहंगम द्रिश है वो अच्छे से देखते वे जाए जाए उसका अनन उठाते वाए जाए जैसे मेरा एक्जामपल है फोर्सित ट्रेल का जो मत्कुली से पच्मणी के लिए है वो ट्रैक लोगों को पता है लेकिन उसके अलावा ऐसे भी और कोई ट्रैक आ आउंटेनिंग है रैपलिंग है या जो भी वहां पॉसिबल है क्योंकि लोग अगर जाते हैं तो नेचर को एंज़ाय करने के अलावा उनको कुछ समय पास करने के लिए गतविदियां भी चाहिए है तो हर सेंटर पे हम कोई ना कोई असोसियेट गतविदी जरूर रखते ह हैं और ट्रेक एक ऐसी चीज है जो हर डेस्टनेशन में हो सकता है तो आपका कहना विल्कुल सही है कि लोगों को वहन की बजाए ऐसे इस्थानों पे पहुंचने के लिए साइकल या नानमोटराइज वेकल जो है या पैदल जो है वो पहुंचना चाहिए ये भी है कि लोग पहुंचके अपना सामान डंब करके और फिर उस डेस्टिनेशन से साइकल और इसका यूज जादा करते हैं जैसे मढई की हम बात करें तो वहां पर भी ऐसा है वो भी बहुत अच्छा नजार आए कि एक जगे आपको और वहां से फिर बोट से जाते हैं मढई के भी जो इस दिखते हैं तो यह बहुत पापुलर भी हो रही है मढई में लेट एग्जिट सफारी अब लेते हैं एक छोटा सब्रेक के बाद और आप से बहुत सी जानकर ही हासिल करते हैं जगा को एक तरीके से हमें गाओं वाला टच भी आ रहा है एक तरीके से हमें गाओं वाला टच भी आ रहा है एक तरीके से हमें गाओं वाला टच भी आ रहा है एक तरीके से हमें पूल वाला टच भी आ रहा है मतलब यहां पर तीनो चार चीजे मिक्स करके बनाई है तो प्रिंदान्स और और ओर्टनेजिशन बहुत ही प्यारा है यहां का शीरिशली बहुत भुरा लग रहे हैं लेकि वो चीज होती है कि थोड़े से और दिन में रुख सकती हैं अपर यह तो मेरी फेबरेट जगा है पहली बारे हाया हूं आकर के लगा कि जननत बना के रखी तर कि इwn स्विचली अठान के मीचर ने एक प्रीम बनाके रखा है जहाँ जाहँ वहां पर एक फोटो कीच सकता है यहां का जो पूरा अटमासफियर है सीजन के अक्यों बहुत अच्छा लग दोगरने को भ इत्वेंट के बहुत मससा आया यहां पर नहीं। जंगल से लिए सता है, प्रयास किये जा रहा है कि उसको और बहतेर से बहतेर बना जाए. चाहूँगा कि ऐसे ही अगर हम सब अपने वातावरन को बचाते रहें, सेज़े रहें, सेज़े रहें, तो हमी नहीं, हमारे बच्चे भी उनका भविश भी अच्छा होगा. अगर कोई फैमिली को पिकनिक के लिए आना हो, इस अच्छी रगा हो नहीं सब्सक्राइब ब्रेक के बाद सर आपका फिर से स्वागत है क्योंकि जनरली अगर देखा जाए टूरिजम सेक्टर में जो रेविन्यू आता है जाए तर फोरेंट टूरिस्ट की वज़ा से आता है तो आप भी ऐसे कोई डेस्टेशन डेवलब करें जहां फोरेंट टूरिस्ट हो और वो लोग आए एक्चली हम अभी बहुत बड़ी संख्या में हमारे पास विदेशी टूरिस्ट नहीं आ रहा है पॉपुलर टाइगर रिजर्व हैं जैसे काना है पेंच है या बांधोगड है यहां अलेडी बहुत बड़ी संख्या में विदेशी परेटक आते हैं तो हमारा अभी जो टा अभी डेसनेशन को पॉपुलर करें एक दो लोगों को हमने अपने डेसनेशन दिखाए भी हैं वो मोस्ली उत्तराखंड या केरल में अपरेट करें लेकिन उनका कहना है कि मद्यप्रदेश में जो डाइवर्सिटी है वो उन दोनों राज्यों में नहीं है तो हमारे हैं पो मोड की बात करें तो पीपी मोड बहत पहले शुरू भी वह था और उसके ताहत आप लोगों का एक एजंडा था कि कोई न कोई एको पार्क है वो डेवलप किया जाए तो ऐसे कौन से पीपी मोड पर अभी शुरू है हमारे कुल तीन प्रजेक्ट एक्चली पीपी मोड पे लेकिन उसमें कुछ अरचने हमारे पास में हैं हम ज्यादा तर वन भूमी पे एको टूरिज्म प्रमोट कर रहे हैं और पीपी में हमें जमीन लीज पर देनी पड़ती है प्राइवेट पार्टी को या किसी को तो जो वन कानून है वो इसकी इजाजत नहीं देते हैं तो प पीपी हम सिर्फ वहीं कर सकते हैं जहां पर हमारे पास राजस्व भूमी उपलब्द हो तो इसलिए पीपी पे हमें बहुत सफलता अभी नहीं मिली है लेकिन जैसे केरवा जिप है तो यह सफलता पूरवग चल रहा है और अर्निया में हमारा है वो भी हमें एन्वल प्रीम जिसके कारण उसको बंदोना पड़ा और सर जैसे 2015 की हम बात करें तो एक नूटिफिकेशन जारी वा था कुछ रिस्टिक्शन लगाए गए थे टूरिस्स लोगों को बफर जोन में जाने के लिए तो इससे टूरिस्ट को क्या परिशानिया होई और आपको किसी करने के लिए कानूनन विवस्था की गई है तो उसके बाद से अब हमें वन्चेत्रों में लो इंपेक्ट और जो जिसमें बिना वरक्ष काटे या बिना भूमी तोड़े काम करना है तो उसमें सहुलियत मिली है इसमें मुझे नहीं लगता है कि उसमें कटनाईया हुई बल तो हमारा जो यह मध्यप्रदेश वो क्यों नहीं कहला रहा है एक्चली यह सारा मार्केटिंग का खेल है जैसे मैंने कहा कि केरल में हैं बैक्वाटर से और हाई रही रैन्फाल होने से उनके फॉरेस्ट का इक अलग वो है लेकिन डाइवर्सिटी हमारे पास ज्यादा है के केरल का मार्केटिंग का टूरिज्म का मार्केटिंग पे ही वो काफी ज्यादा पैसा खर्च करते है वही एग्रेसिव रननीती और मार्केटिंग हमारे यहां भी करने की याशकता है और देर सबेर हम लोग भी केरल से तक्कर लेंगे आप तो जंगलों से बिलकुल इतने ज एक समूव देखा जिसको हिंदी में सत्भाईय कहते हैं, अंग्रेजी में सेवन सिस्टर्स हैं, जंगल बैबलर्स उनको कहा जाता है, यह साथ आठ के जुंड में रहती हैं, बहुत ज़धा शोर करती हैं, ब्राउन कलर की बर्ड्स होती हैं, यह लोवर ग्राउंड पर रहती जंगल बैबलर्स उनकाल सकती है, मिमिक्री कर लेती है, वो अबजर्ब करती है कि यह जंगल बैबलर को कहीं कीड़ा अगर मिला, जैसे ही वो देखती कि इसको कीड़ा मिला है, तो वो इसकी तरफ दोड़ती है, तो वो बैबलर वो कीड़ के भाग जाता है, तो वो कीड़ फिर वो रेकेट ट्रेल रेंगो खाता है तो यह एक तरीके का क्या कहना चाहिए खाना चोरी का एक उधारन है इसलिए जब भी जंगल बैवलर अगर जमीन में दिख रहे हैं तो अमूमन अगर आप उपर की स्टोरी में दिखेंगे तो यह रेकेट ट्रेंगो आपको मिल जात तो असी तरीके से क्या इको टूरिजम बोट भी ऐसे इकोस्टे इस तरीके से कुछ डेवलप करने का अपने भी सोचा है हमने दू-तीन जगे इसके एक्सपरिमेंट अभी किये हैं हमने कर्मा जीरी में किया है पैंच में और काफी अच्छ वो चल रहा है इसके अलावा कान का पहले अपना एक होमिस्टे बनाए था अब एक चाहर कमरे का और बना रहा है तो तीन साल में उसने इतनी प्रगति कर ली तो यह बेसिकली एक बाग है कि हम लोकल यूथ को प्रोस्ताहित करके उनके आर्थिक अन्यन के लिए काम करें जैसे अब एको स्टे अगर बनता है त उनको बहुत आनन्दा है बिलकु क्योंकि होमिस्टे एक डिफरेंट एक्स्पिरियेंस होता है होमिस्टे के लोगों को हाईजीन और दूसरी चीजों की ट्रेनिंग दिलाना जरूरी है और पॉपलराइज धीर धीरे करके उसको करना पड़ेगा तो होमिस्टे एको टूरि यह था एक दो उसकी आफक मुझा तो नहीं अचाहिक यह जो जंगलों में बफर्सों होता है वहाँ जाने के लिए जिप्सी की जगे है क्या साइकिल और पेदल चलने का प्रोवईजन रिसकी होता है ऐसा तो नहीं दोनिषख कि तो नहीं लेकिन उसमें एक ठेन अदमी 7 सा साइकलिंग और ट्रेकिंग दोनों को प्रोस्ताहन दे रहा हैं लेकिन यह गाइड़ टूर होते हैं उसमें किसी अनभवी आदमी को साथ में रखा जाता है ताकि परेटोकों की सुरक्षा से कोई कम्परमाइज ना हो इसलिए साइकल और पैदल चलने का प्रोविजन मोस्ट करते हैं कि उनके साथ में कोई अनभवी आदमी जो वन्न और वन्ने प्राणियों की जानकारी रखता हो वो साथ में रहे हमने आपकी जो एकोडुरिजम की वेबसाइट है उस पे देखा है अभी नौ आपके स्पोर्ट समें दिखाई देते हैं तो क्या अब कुछ और ऑप कि इतने हो चुके कितने बात लिए वेबसाइट में जरूर हमने सिफ चुनिंदा डाले हैं आज की डेट में लगभग मद्प्रदेश में 200 स्पॉट हमारे हो गए हैं और यह 9 इसपॉट ऐसे हैं यह वेबसाइट में इसली डले हैं कि यहां पर हम लोग ने ऑन-लाइन बु जानकारी हम जो है शीगरी अपनी वेबसाइट पर जिसमें अफलाइन रिजर्वेशन हो रहा हो लेकिन उसकी जानकारी भी वेबसाइट पर वो यह तुटी है कि हमने सिर्फ ओन-लाइन डाले हैं लेकिन आफलाइन वाले भी होने चाहिए और जल्द हम उसको अपडेट करे मैं अगर कहूं मुझे जो दिल के करीब लगा वो मेरा फिल्ड अरेक्टर सत्पला टाइगर रिजर्व की जो पदिस्थापना थी और पहले जब मैंने जोईन किया था तो सत्पला टाइगर रिजर्व को मद्द प्रदेश के प्रमुक टाइगर रिजर्व में गिंती नही तो वहां जो मनें काम किया या वहां जो सीखा वो मेरे लिए सबसे सेटिस्फाइंग एक्सपीजेंस है मेरी सर्विस लाइफ का धन्यवाज आज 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 आपने समय निकाला और आप हमारे इस कारिक्रम में आए और अपनी बहुत सी बाते दिल से कही आज हमने MP Eco Tourism Development Board के मुख्य कारे पालन अधिकारी श्री राजपुत जी से Eco Tourism के बारे में बहुत सारी जानकारी हासिल की आशा करते हैं कि अब आप भी छुट्टियों में किसी ना किसी Eco Tourism Destination पर जाने का रुख जरूर करेंगे और पॉलिशन फ्री वाता वरंड में छुट्टिया जरूर बिताएंगे तो आज के कारिक्रम में बस इतना ही अगले हफते हम फिर हादिर होंगे तब तक मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजे इजाजत नमस्कार किसी नमस्कार